नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती से संबंधित आपके द्वारा पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्नों के जवाब इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाला है। क्या आचार संहिता का भर्ती पर असर होगा? क्या भर्ती प्रक्रिया रुक जाएगी? आचार संहिता कब से लगेगी? आचार संहिता लगते ही क्या भर्ती प्रक्रिया रुक जाएगी? क्या आचार संहिता से पहले पूरे पदों पर भर्ती हो पाएगी? इस प्रकार के बहुत सारे साथियों का विभिन्न प्रकार के कमेंट आ रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहे और यदि आप चैनल में नए हैं, इसी प्रकार के नए नए अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के महत्वपूर्ण वीडियो। इसके लिए हम आपको ले चलते हैं सीधे भारत निर्वाचन आयोग की वेबसाइट पर। देखिए, इसमें पूरा डिटेल दिया हुआ है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहे। पहले देखिए, आदर्श आचार संहिता राजनीतिक दलों और अभ्यर्थियों के मार्गदर्शन के लिए आदर्श आचार संहिता क्या है? तो देखिए, आदर्श आचार संहिता राजनीतिक दलों और अभ्यर्थियों के मार्गदर्शन के लिए निर्धारित किए गए मानकों का एक ऐसा समूह है जिसे राजनीतिक दलों की सहमति से तैयार किया गया है और उन्होंने उक्त संहिता में सन्निहित सिद्धांतों का पालन करने और साथ ही उनको मानने और उनका अक्षरशः अनुपालन करने के लिए सभी ने सहमति दी है। इस मामले में निर्वाचन आयोग की क्या भूमिका होती है? तो देखिए, भारत निर्वाचन आयोग भारत के संविधान के अनुच्छेद 324 के अधीन संसद और राज्य विधानमंडलों के लिए स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण निर्वाचनों के आयोजन हेतु अपने संवैधानिक कर्तव्यों के निर्वहन के लिए यह जो नियम कानून बनाया गया है। किस तारीख से आदर्श आचार संहिता लागू की जाती है और यह किस तारीख तक प्रवृत्त रहती है, तो इसके बारे में जान लीजिए कि आदर्श आचार संहिता को भारत निर्वाचन आयोग द्वारा निर्वाचन अनुसूची की घोषणा की तारीख से लागू किया जाता है और यह निर्वाचन प्रक्रिया के पूर्ण होने तक प्रवृत्त रहती है। जैसे ही तारीख की घोषणा होती है उसी दिन से आचार संहिता लागू हो जाती है। चुनाव के तारीख की घोषणा होती है उसी दिन से आधा जो आदर्श आचार संहिता लागू हो जाती है और यह वोटिंग के दिन तक लागू रहती है। और इसमें देखिए विभिन्न प्रकार के जो है प्रश्न दिए गए हैं। इसमें कुल छिहत्तर प्रश्न दिए हुए हैं, उनके जवाब आपको इस वीडियो से मिल जाएगा। लेकिन मैं मेन पॉइंट, अब हम आगे चलते हैं कि इनका शिक्षक भर्ती पर क्या असर होगा, इस पॉइंट पर चलते हैं। तो आदर्श जो आदर्श आचार संहिता की विशेषताएं हैं, सरकारी तंत्र पर क्या असर होगा, ठीक है। तो इसमें विभिन्न प्रश्न दिए गए हैं जो आचार संहिता से रिलेटेड हैं और हम सीधे आपको ले चलते हैं कि इनका सरकार जो छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती पर क्या असर रहेगा, देख लीजिए।
कि मान लीजिए किसी योजना या कार्यक्रम के संबंध में कार्य आदेश जारी किया गया है, क्या इसे निर्वाचन के बाद शुरू किया जा सकता है? देखिए, मान लीजिए किसी योजना या कार्यक्रम के संबंध में कार्य आदेश जारी किया गया है, क्या इसे इस निर्वाचन के बाद शुरू किया जा सकता है? तो देखिए, निर्वाचनों की घोषणा से पूर्व जारी कार्य आदेश के संबंध में यदि क्षेत्र में वास्तविक रूप से कार्य शुरू नहीं किया गया है तो उससे शुरू नहीं किया जाएगा, परंतु यदि काम वास्तव में शुरू कर दिया गया है तो उसे जारी रखा जा सकता है। तो इस प्रश्न से यही अर्थ निकलता है कि यदि जो है शिक्षक भर्ती शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया क्या हो गया है, प्रारंभ हो चुका है, तो शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया प्रारंभ हो चुका है तो वह उस पर जो आचार संहिता का कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि देखिए वास्तव में शुरू कर दिया गया है तो जारी रखा जा सकता है। यहाँ जा सकता है मतलब अगर चाहे तो इसको जो है रोका नहीं जा सकता है और भर्ती की प्रक्रिया है उसको जारी रखा जा सकता है। तो इस पर सीधे सीधे इस प्रश्न से यही जो अर्थ निकल रहा है कि शिक्षक भर्ती पर आचार संहिता का कोई असर नहीं पड़ेगा, शिक्षक भर्ती प्रक्रिया जो है आगे बढ़ती रहेगी, जैसे अभी प्रक्रिया चल रही है उसी प्रकार जो है शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया जारी रहेगा। अब रही बात आचार संहिता कब लगेगी, तो दोस्तों आचार संहिता आप विभिन्न न्यूज़ चैनलों के माध्यम से अगर आप देखेंगे तो सुनने में आ रहा है कि जो सितंबर सितंबर के लास्ट में, सितंबर के लास्ट में, ठीक है, उस या फिर अक्टूबर के फर्स्ट में, क्योंकि चुनाव जो है 12 नवंबर से 7 दिसंबर के बीच में होना है, तो 12 नवंबर से 7 दिसंबर के बीच में होना है, तो सितंबर के लास्ट में या अक्टूबर के लास्ट में आचार संहिता लग जाएगी। लेकिन आचार संहिता पर जो है शिक्षक भर्ती का असर नहीं पड़ सक नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि आप इस प्रश्न के आधार पर अनुमान लगा सकते हैं, क्योंकि कोई भी जो योजना जो है चल रहा है उस पर कोई भी रोक नहीं लगाया जा सकता है। जो चल रहा है वास्तव में चालू हो गया है तो वह चलता है, उसको जारी रखा जा सकता है, उसको रोकने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार से इस प्रश्न से यही अर्थ निकल रहा है और इसमें विभिन्न प्रकार के जो है क्वेश्चन के जवाब दिए गए हैं। तो हमारा जो मेन पॉइंट था उसको आपके सामने रखा। तो छत्तीसगढ़ में आचार संहिता सितंबर और जो अक्टूबर के बीच लग सकता है और चुनाव क्योंकि 12 नवंबर से 7 दिसंबर के बीच में होना है, इसलिए ठीक है दोस्तों। तो आपके द्वारा पूछे गए प्रश्नों के जवाब आप तक मैं रखा हूँ। आशा करता हूँ कि आप उस समझ गए होंगे और इसी प्रकार के नए नए अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं यदि चैनल में नए हैं तो। तो चलिए मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।